ईद से एक दिन पहले पैसों के लेन देन को लेकर एक भाई ने दूसरे भाई को उतारा मौत के घाट। परिवार में त्योहार की खुशी मातम में तब्दील। दरअसल थाना क्षेत्र चांदपुर के ग्राम रसूलपुर नगला में आदिल पुत्र शाकिर और सद्दाम पुत्र शौकत दो चचेरे तहरे भाइयों के घर मिले हुए हैं और दोनों ही दिल्ली में एक साथ काम करते हैं। बताया जाता है कि दोनों भाई इन दिनों गांव में ही आए हुए थे। दोनों तहरे चचेरे भाइयों में पैसों के लेन देन को विवाद हुआ। आरोप है कि विवाद चलते तहरे भाई सद्दाम ने लोहे की रोड उठाकर चचेरे भाई आदिल के सिर पर मार दी, जिससे चचेरे भाई आदिल की मौत हो गई। आरोपी सद्दाम मौके से फरार हो गया। सूचना पर पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और आगे की कार्यवाही में जुट गई है। चांदपुर से अजय कुमार कौशिक की रिपोर्ट।
हमारे पैसे उधार थे इनके पास, सद्दाम के।
गाँव गाँव
तो हमने छोटे वाले भैया से मेरे भाई ने नो कह दिया पैसे दे दियो। तो उन्होंने कह दिया, तुमसे ले जाते हो तो ले लियो। मेरे भाई ने कहा, चल तू अंदर को चला जा, मैं तेरे बड़े भाई से ही बात करूँगा। तो कहता है, तुमसे ले जाते हो ले लियो, वो बात नहीं करेगा। तो हम अंदर को चले गए सब। मेरे बड़े भाई थे बाहर, वे साइड को मुँह करके खड़े थे। पीछे से आके सलेंचर मार दिया उसने, बुलेट का।
गाँव क्या तुम्हारे गाँव का नाम क्या है?
गाँव नंगला, रसूलपुर नंगला।
जिल
मारने वाले का नाम है जावेद, उससे बड़े वाले का नाम है सद्दाम, उससे छोटे वाले का नाम है सैदाम।
ठीक है।
अब क्या चाहते हो?
अब हम, मैं कार्रवाई चाहिए, इंसाफ चाहिए बस।
आप क्या चाहते हो?
हम इंसाफ चाहते हैं।